दलिया और मुंग दाल की खिचड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर डिर्ड कप दलिया ले लिया हुआ है यह आधे कप से कम मुंग का दाल ले लिया हुआ यह बिना चिलके वाली मुंग की दाल है तेल जरूरत अनुसार नमक सौधा अनुसार सबजियों में यहाँ पर आधा कप बारी कटा हुआ गोभी ले लिया हुआ है आधा कप फ्रेस मटर के दाने ले लिया हुआ है आधा कप बारी कटा हुआ गाजर एक मीडियम साइज का प्याज जिसे मैंने बारी काट लिया है एक बारी कटी हुआ हरी मिर्च एक टीस्पून गर्म मसाला एक टीस्पून से कम धन्या पौडर हाफ टीस्पून हल्दी पौडर वनफोर टीस्पून जीरा तो चलिए फटा-फट से बनाना शुरू करते हैं तो अब सबसे पहले मैं दलिया और मून की दाल को धूल के तयार कर लेती हूँ तो यहाँ पर मैंने दलिया और मून की दाल दोनों को धूल के तयार कर लिया है तो अब मैं चलते हूँ नेक्स प्रॉसेस की ओर तो मैंने यहाँ पर एक कूकर गैस पर रख दिया है कुकर गरम हो रही है मैं इसमें यह दो टेबल स्पून के करीब ऑईल डाल दे रही हूं और ऑईल को भी अच्छा से गरम हो जाने दे रही हूं तो यहां पर ऑईल गरम हो गया है अब मैं इसमें यह सबजें डाल के इससे अच्छा से फ्राई कर ले रही हूं तो मैंने यहाँ पर गोवी को फ्राई कर दिया है अब मैं इसी में यह मटर दाल देरी है और मटर को फ्राई कर देरी है यहां मटर को भी मैंने एक में तक फ्राई कर दिया है अब मैं इसमें यह गाजर राच कर देरी है और गाजर को भी मैंने एक में तक फ्राई कर दिया है अब मैं इसारी सब्जियों को खाली कर देती हूं तो यहां पर मैंने सब्जियों को खाली कर लिया है यह देख सकते हैं अब मैं इसमें दो टेविल स्पून के करेब और डाल रेरी हूं और इसे बह गर्म हो जाने देती हूं तो यहां पर ऑई गर्म हो गया है और मैं इसमें यह जीरा डाल दे रहा हूं तो यह जीरा रोस्टड हो गया है अब मैंसमीं यह हरि मिर्च और यह कटा हूवा प्याज दाल देरी है और प्याज को में सौफ्ट कुप लेगा है तो यहाँ प्याज को भी मैंने एक मिर्च तक सौफ्ट कुप लिया है अब मैं इसमें ये सारे मसाले डाल दे रही हूं। मसाले को मैंने भूल दिया है। तो अब में इसमें ये दल्या डाल दे रही हूं और ये मूं की दाल भी हूं अब इसे भी मैं बूल ले रही हूं दल्या को भी एक मिट तक मैं सुख कर ले रही हूं तो ये यहां पर दल्या को भी मैंने एक मिट तक भूल दिया है ये पूल गई है अब मैं इसमें ये सारी सब्जी आइट कर दे रही हूं और ये नमक भी अब इन सारे को अच्छे से मिक्स कर दे रही हूं ये अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है तो अब मैं इसमें ये साड़े तीन कप के करीब पानी डाल दे रही हूं तो मैं कूकर के ढकन बंद करके और इसे एक सीटी तेज पर और एक सीटी दीमे आज पर लगा लेती हूं तो तेज फ्लेम पर एक सीटी आने तक और फिर उसके बाद गैस का फ्लेम लो करके इसे एक सीटी लो फ्लेम पर लगा दूँगी तो यहां पर टोटल दो सीटी आ गई है एक सीटी तेज फ्लेम पर लगा दिया और एक सीटी लो फ्लेम पर तो अब मैं गैस को बंद कर दे रही हूं और कूकर को पूरी तरीकी से ठंडा हो जाने दे रही हूं तो यहां पर कूकर पूरी तरीकी से ठंडा हो गया है मैं इसे खोल देती हूं और यह देखिए यह देखिए मैं से अच्छा से मिक्स कर ले रही हूं खिच्टी पूरी बन गई है लेकिन अभी यह सूखी है तो मैं इसमें गरम पानी और एट कर दे रही हूं तो यहां पर मैंने इसमें पानी डाल दिया है यह देखिए आपको इसमें जितना पानी जरूरत हो उतना पानी आप एट कर सकते हैं अगर यह बच्चों के लिए बना रहे हूं तो और ज्यादा इसमें पानी आट कर लें तो अब मैं इसे एक सर्विंग बॉल में निकाल लेती हूं तो यह देखिए दलिया और मुंग दाल की खिचुड़ी बनकर तयार हैं आप इसमें जरूरत अनुसार पानी और एट कर सकते हैं जितना आपको गीला खाना है उससाब से आप पानी एट कर सकते हैं तो आप इसे ट्राइ कीजिए रैसे भी पसंद है तो प्लीज आप में वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा